यूपी में एक कहावत चलती है कि झगड़ा के कारण तीन, जर, जोरू और ज़मीन। जो लोग यूपी के होंगे वो समझ रहे होंगे यहाँ पर मैं क्या कह रहा हूँ। जर का मतलब होता है धन, पैसा। जोरू का मतलब होता है औरत से। ज़मीन, ये तो आप लोग जानते ही हैं। यानी कोई भी विवाद होगा, यही तीन कारण उसके पीछे होते हैं। अगर हम देखें तो यूपी में या फिर पूरे भारत में या फिर दुनिया पूरी दुनिया में अगर देखा जाए तो सारी दुनिया कहीं न कहीं इन्हीं तीन कारणों से उलझी हुई है। लड़ाइयाँ हो रही हैं। सीमा विवाद इस स्तर पर हैं कि हल होने का नाम नहीं लेते हैं। आपने देखा होगा कि महाभारत की जो कहानी थी वो ज़मीन की कहानी थी। रामायण में जो कुछ हुआ उसमें एक स्त्री का अपहरण हुआ। और इसी प्रकार से जो चीज़ें सामने आती हैं, अगर धन का भी नुकसान होता है तब भी लड़ाइयाँ जो होती हैं वो हो जाती हैं। सबसे बहुमूल्य चीज़ इसमें जो जाती है वो है आपकी जान। यहाँ पर देखो, आप लोगों से कहना चाहूँगा कि अगर कोई ज़मीनी विवाद है तो उसको इस लेवल पर कभी ले नहीं जाना चाहिए। कभी भी ज़मीनी विवाद में हाथ पैर तो चलाना ही नहीं चाहिए। अगर मामला कोर्ट में है, दस बीस साल चल रहा है, चलने दो, आप जिंदा रहोगे और भी ज़मीनें खरीद लोगे। लेकिन जीवन नहीं रहा, परिवार नहीं रहा, तो फिर क्या होगा। देवरिया में जो कुछ हुआ, शायद ही कोई ऐसा व्यक्ति होगा जो नहीं जानता होगा, वो चाहे यूपी से हो चाहे फिर वो कहीं से भी हो, पूरे भारत में। और अब तो ये मामला जो है धीरे धीरे अंतर्राष्ट्रीय भी हो गया है। तो यहाँ पर भी वजह वही रही, ज़मीन की वजह से सारा मैटर यहाँ पर हुआ। कौन सही था कौन गलत था इसके बारे में फ़िलहाल हमारी जो जुडिशरी है वो अब निर्णय लेगी। जो आरोपी हैं पकड़े गए हैं, दो परिवारों से छह लोगों की हत्याएं हुई, एक पूरा परिवार ही उसमें समाप्त हो गया। ऐसी कोई पहली घटना नहीं है। अगर आप केवल सर्च करोगे गूगल पर तो आपको हज़ारों ऐसी घटनाएं देखने को मिलेंगी। आसपास पूछोगे तो पिछले पचास साठ सालों के अंदर बड़े बुजुर्गों से पूछोगे तो ऐसी कोई ना कोई घटना वो आपको बता ही देंगे, जिसमें क्या होता है कि ज़मीन का बंटवारा, ज़मीन का झगड़ा, ज़मीन का चक्कर, या फिर पैसा या फिर औरत, बस इन्हीं बातों पे जो है लड़ाइयाँ शुरू हुई और कई परिवार जो है वो तबाह हो गए। देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर सबसे बड़ी बात ये होती है कि आदमी का जो संयम होता है वो टूट जाता है, ठीक है। और संयम टूटने के बाद कहते हैं ना कि जब आपके दिमाग में क्रोध आता है उसके बाद जो बुद्धि होती है वो पलायित हो जाती है, बुद्धि चली जाती है। इंसान अपने ऊपर हुए हमले को बर्दाश्त कर लेता है, लेकिन अगर परिवार पर हमला होता है तो इंसान बहुत देर तक धैर्य नहीं रख सकता है। कभी-कभी एक पक्ष की ज़्यादती की वजह से भी दूसरा पक्ष जो होता है वो अग्रेसिव हो जाता है।
और कई बार ऐसा भी देखा गया है कि जो मामला होता है वो कोर्ट में चलता रहता है, लेकिन उसके बावजूद लोग व्यक्तिगत तौर पर गाली गलौज, लड़ाई झगड़ा करते रहते हैं। और इसकी सूचना जब संबंधित अधिकारियों तक दी जाती है तो ज़्यादा कुछ होता नहीं है, जिसकी वजह से ये सब चीज़ें जो हैं वो सामने आती हैं। फ़िलहाल देवरिया में जो कुछ हुआ है, अब यहाँ पर आप लोग देख रहे होंगे कि जो यहाँ पर सत्यप्रकाश दुबे का परिवार है, उसमें सिर्फ एक बेटा है गांधी, जो कि घायल है, वो बचा हुआ है, और एक बड़ा बेटा है जो कि शायद उस दिन कहीं बाहर गया हुआ था, उस वजह से उसकी जान बच गई है। और प्रेम यादव, प्रेम यादव की जो पत्नी है और बेटियां हैं, वो लोग भी न्याय की गुहार लगा रहे हैं। और साथ ही साथ जो यहाँ पर जी का परिवार है, वो लोग भी न्याय की गुहार लगा रहे हैं। पूरा मामला जो है वो देखो, जो लोग गांव के होंगे वो लोग अच्छे तरीके से जानते होंगे कि पूरा क्या मामला था वहाँ पे। हम यहाँ पर बात कर रहे हैं सिर्फ जो मी-, जो मीडिया रिपोर्ट्स में चीज़ें सामने आ रही हैं उसके आधार पर। और ये न्यूज़ मैं कवर इसलिए कर रहा हूँ ताकि मैं आप लोगों से ये कह सकूँ कि अगर इस प्रकार का कोई मामला बनता है, देखो दुनिया में ना ऐसी चीज़ें सामने आती रहती हैं, ऐसा कोई व्यक्ति हो ही नहीं सकता जिसके दुश्मन ना हो। अगर आप महात्मा गांधी भी बन जाएंगे ना, तब भी आपको जो है मतलब आपके दुश्मन होंगे, ठीक है। आप मतलब कितने भी धार्मिक बन जाएं, आप कुछ भी कर लें, आपके दुश्मन रहेंगे। भगवान तक के होते हैं तो फिर हम तो और आप तो यहाँ पर इंसान हैं। हमारी और आपकी जो विचारधारा है उससे हर व्यक्ति सहमत नहीं हो सकता। गलत से गलत विचारधारा के भी समर्थक होते हैं लोग और सही विचारधारा के भी समर्थक होते हैं। जिसकी जैसी प्रवृत्ति होती है वो उसी प्रकार का जो है व्यक्ति और मित्र खोज ही लेता है। फिलहाल यहाँ पर जो चीज़ें सामने हो रही हैं, इसके बाद दोनों परिवारों का जो भविष्य है वो भी मतलब बर्बाद होता हुआ, बर्बाद होता हुआ नज़र आ रहा है। जो बच्चे हैं वो अब किस दिशा में जाएंगे, अब ये तो अभी कुछ कहा नहीं जा सकता। कुछ समय पहले, कुछ समय क्या, काफ़ी समय पहले मैंने एक फिल्म देखी थी, उसका नाम था सरफरोश। सरफरोश मूवी में क्या होता है, आमिर खान के साथ आपको पता ही है कि आ, मतलब उसके जो पिता होते हैं वो एक गवाही देने वाले होते हैं। एक बस में नरसंहार होता है और वो उसके चश्मदीद होते हैं, गवाही देने वाले होते हैं। तो जो आतंकवादी होते हैं वो उनको बार बार जो है धमकी देते हैं कि गवाही मत दो, लेकिन वो नहीं मानते हैं। उसके बाद फिर उनकी पहले तो अपहरण होता है, फिर उनकी हत्या कर दी जाती है। और आमिर खान का जो भाई होता है वो मारा जाते हैं, मतलब मारा जाता है। आमिर खान भी न्याय के लिए लड़ते हैं, लेकिन जब उन्हें न्याय नहीं मिलता है तो वो आगे चलकर एक बड़े पुलिस अधिकारी बनते हैं, आईपीएस बन जाते हैं। और उसके बाद पूरी कहानी देखने लायक है। यहाँ पर बदला लेने का जो तरीका था वो अलग था, और वो चीज़ मुझे बहुत पसंद आई कि जब आपको कुछ करना ही है तो पॉजिटिव वे में क्यों ना किया जाए, ठीक है।
नेगेटिव वे में भी करने के लिए तमाम फिल्में हैं, जहाँ पर जब ज़मीनी विवाद हुआ तो लोग कुछ न कुछ ऐसा कर गए कि मतलब देखो, चीज़ें नष्ट नहीं होनी चाहिए। आपका जीवन अनमोल है, आपको जो कुछ भी करना है कानून के दायरे में रह के करना चाहिए, और अगर कुछ बड़ा करना है तो सही तरीके से करिए ताकि लोग आपका आगे चल के अनुकरण कर सकें, ठीक है। फ़िलहाल जितने भी लोग इसमें मारे गए सभी के प्रति यहाँ पर मेरे मन में बहुत ही करुणा के भाव हैं, और जो कुछ हुआ और जैसे भी हुआ, जो मीडिया रिपोर्ट्स हैं वो सब आप पढ़ रहे होंगे, तो किसी के बारे में कुछ भी कहना यहाँ पर ज़रूरत नहीं है कि कुछ कहा जाए, आप लोग समझ रहे होंगे। सही गलत का निर्णय तो हमारा हमारी जो जुडिशरी है वो करेगी, और जो अपराधी होंगे उनको दंड भी मिलेगा। सतहत्तर लोगों को यहाँ पर जो है गिरफ्तार भी किया गया है, और जो लोग इसमें शामिल हैं फ़िलहाल उन लोगों को यहाँ पर उनकी ज़मीन की भी नाप जोख हो रही है। जो कुछ भी है आगे जो पुलिस का काम है पुलिस कर रही है, न्यायपालिका का काम न्यायपालिका करेगी। और फ़िलहाल यही कहना चाहूँगा कि इस प्रकार की पुनरावृत्ति ना हो, बस भगवान से यही प्रार्थना है।